वेल्कम एवरिवन आज मैं आपको लाहासा की और इस पार्ट के बारे में कुछ महत्पूर्ण बातें वता रही हूं तो इसमें हम आरमबे देखिए कि भारत से जब तिबत जाते थे यानि तिबत भारत से बाहर एक देश है तो जब हम वहां जाते थे तो हमें रास्ते में नेपाल हुकर के जाना होता था और उस समय कोई अन्य मार्ग नहीं बना था जिससे हुकर के हम तिबत जा सकें तिपट का रास्ता बहुत ही कठिन होता था और उसके रास्ते में मार्ग में अनेक किले भी बने हुए थे और इन किलों में चीन की सेनाई रहा करती थी अब इन में से बहुत सी चोक्या और दुर्ग किलों को कहते हैं वो गिर चुके थे बात में भारत से तिबबत जाने के लिए फरी कलिंग पॉंग एक रास्ता बनाया गया जिसका नाम है फरी कलिंग पॉंग इसके बनने से तिबबत जाने के लिए नेपाल नहीं जाना पड़ता था यानि नेपाल रास्ते में नहीं आएगा आप सीधाई बाइपास जिसे बोलते हैं तो वो रास्ता बना दिया गया यहाँ पर राहुल जी ने बताया कि उस समय तिबबत में भिकमंगों की इस्तिती अच्छी नहीं थी और लोग चोरी के डर से या चोरी करने के कारण से उन्हें अपने घरों में नहीं आने देते थे फिर लेखा कि यह कहते हैं कि तिबपत में जातिगत भेदफाव नहीं किया जाता है अलग-अलग जातियों के लोग आपस में मिलजुलकर रहते हैं और वहाँ छुआ छुद भी नहीं है वो सभी को एक समान समझते हैं और वहाँ की जो महिलाएं हैं वो परदा भी नहीं करती है कहने का यहाँ पर क्या तत्वरी है कि स्त्रियां पुरुशों के समान स्वतंत्रता पुर्वर कारे करती हैं, खुलकर करे करती हैं, किन्तों वहां घटिया किस्म के भीक मांगने वालों को घर में नहीं आने देते हैं, त्योंकि उन पर चोरी का संदेह होता है। में जा सकते हो और वो आपको चायादी भी बना करके देंगी। यहां पर लेखक ने तिबबत यात्रक के समय विशेश दांडे थोंगला स्थान है, एक गाउं का नाम है, उसमें जब वो जा रहे थे तो उसके रास्ते में जो जो खत्रे उन्हें आए उसके बारे में तिबबत में कानून की धुल्मूल स्थिती है और ये भी लेखक ने इसमें बताया था, और अगर हम बात करें, यहां पर जो पहाड़ी रास्ते हैं उनके खत्रों की, तो यहां पर मीलों तक कोई भी आदमी दिखाई नहीं देता, मीलों यानि काफी मील तक, दोरी तक कोई भी व्यक्ति दिखाई नहीं देता है, और यहां नदियों के मोड हैं, पहाड़ों के कोने हैं, और यहां यात्रा का सबसे खतरनाक स्थल है, और इसलिए डाकों ने डाका डालने के लिए इसको चुना, और उनके लिए सबसे अच्छा भी स्थान भी है, क्योंकि वो जनियान, जहां पर लोग ना हो तो वो मनमानी कर लेते हैं अपनी टिपत मेदी किसी गाउम में ख Hoch भी हो जाए तो खुनी को सजात थो होती है लेकिन अगर एक हम्ति में कहीं किसी का खुन हो जाए तो कोई परवाह नहीं करता है और यही खत्रा यहां पर बता रहे हैं राह नदियों के मोड पहाडों के कोने और कहीं भी दूर दूर तक इंसान दिखाई नहीं देते हैं तिब्बत में आपको मैंने बता दिया कि खून के लिए कोई सजा नहीं दी जाती है और यहां पर एकांत स्थायन पर जाना काफी खतरनाख हो सकता है तिब्बत में लोगों की सुरक्षा के लिए कोई प्रबंध नहीं किये गए हैं और यहां की सरकार खुफिया विभाग और पुलीस जो होती है न सीबीई वग्यारा उन पर अधिक खर्च नहीं करती है और साथ ही यहां कोई किसी की गवाही भी नहीं देता है यह सन 1930 की घटना के बारे में यहां पर बताया है और जब लेखक जो थे तिब्बत की यात्रा पर गए थे तो वो विखारी के वेश में गए थे रास्ते में उनकी मुलाकात एक मंगोल जाती के बौध विक्षु से हुई और उसे लेखक ने सुमती का नाम दे दिया सुमती होती है अच्छी बुध्धी वाला व्यक्ती चाहिए वो कोई भी हो सकता है सुमती की तिब्बत के गाउं में बहुत जान पहचान थी और वहां के लोग उसका बहुत समान करते थे सुमती की काफी जान पहचान थी क्योंकि वो एक भिक्षुप थे और यही था यही कारण रहा कि लेखक को उनके साथ रहने के कारण ठैरने के लिए अच्छी जगा मिल गई थी और बात करें डाकों की मैंने आपको घटना बताती है कानुन विवस्था अच्छी नहीं थी और यहां पर जागिरदारी विवस्था पाई जाती थी यानि की मजदूरों का शोशन होता था कुछ जमीनों के मालिक जागिरदार कहे जाते हैं जो बहुत अधिक जमीन के मालिक होते हैं और लोगों को काम पर रख करके काम करवाते हैं मजदूरों से लेखक ने यहाँ पर भिक्षु जो है उनकी स्थिति राजा के समान बताई है क्योंकि जागिर का मालिक भिक्षू को बना दिया जाता था और भिक्षू ही जागिरों में खेती बाड़ी का कम देखा करते थे और राजा के समान वो रहते थे क्योंकि उनके पास काफी जमीन होती थी उनके अंडर में और तिब्बत में जो खेती वाले मजदूर हैं, उनकी दशा यहांपर काफी दैनी थी, काफी खराब हालत यहांपर थी, जागिरों का बड़ा हिसा मठों के हाथ में होता है, मठ होते हैं, जहांपर बिख्षू लोग रहते हैं, बिख्षू लोग रहा करते हैं, उसे विहार या मठ कहा जाता है लेखक जब पहाडों पर जा रहे थी तो उन्हें काफी दूर तक पैदल चलना पड़ा और लेखक को अपना समान भी खुद को ही उठाना पड़ा अगर प्रिशन आ जाए कि उन्हें क्या क्टना यां आई रास्ते में तो आप ये पता सकते हो कि वो साधारण यात्री के वेश में नहीं थे बलकि एक बिखमंगे के रूप में उन्हें वेश में यात्रा की थी और बिखमंगों के लिए तिबबत में कोई आदर नहीं होता है क्योंकि उन्हें चूरी का डर लगता है इस ये लेख को हर कदम पर संदै की द्रिस्टी से देखा जाता था, शक की द्रिस्टी से देखा जाता था और उनने कोई भरिया भरिया यानि भार ढोने वाला वैक्ती भी नहीं मिला और इसलिए उन्हें अपने जो ट्रेवलिंग थी उसमें काफी कठीनाई आई यात्रा में काफी कठीनाई आई एक स्थान पर जब वो जा रहे थे तो उन्हें घोडा लिया और अपने साथियों से वो अलग हो जाते हैं रास्ता भटक जाते हैं कुछ दूरी पर जाने के उन्हें खयाल आता है कि वो अपने साथियों से बिछड चुके हैं बिछुड चुके हैं अलग हो चुके हैं तब फिर वो वापस सही रास्ते पर आते हैं और सुमती को मिलते हैं इस पर सुमती जो है काफी नराज होता है उनसे और फिर वो साथ उसके चले जाते हैं सही रा परवत हैं उनको कारती हुई अनेंग जलकी धाराएं बेहती हैं और कुछ पहाड़ों पर तो हरे भरे र्च्ष हैं और कुछ बिलकल ही बिना र्च्ष के हैं यहां बिलकुल भी पेड़ बोधे नहीं हैं और कहीं-कहीं थोड़ी भोःत जग्य जो है बिलकुल समान समतल है यानि पहाड भी नहीं है तो कहीं पर ऐसा लगता है कि पहाडों से घिरावा टापू है यानि चारो तरफ पहाडी पहाड दिखाई देते हैं कहीं कहीं पहाडों की जो धलान है उसमें छोटे-छोटे गाउं बसे हुए है और पहाड़ों को काट करके थोड़े मार्क बनाए गए है, सड़कें बनाए गई, पहाड़ी की चरहाई कहीं कहीं तो आसान है और कहीं सीधी और कठिन है, हर्याना की बात करें, तो हर्याना में पूरी तरह से समतल मैदान मिलेंगे, और तिबबत की बात करें, तो वहाँ की स खेत आपको नजर आएंगे यहां अगर बात करें यात्रा वरितान्त की तो रहूल जी की 1930 में जो यात्रा थी उस समय के अगर हम बात करें तो आवागमन के साधन उपलब नहीं थे और एक रास्ता था जिसके थू उन्होंने यात्रा की थी यहां पर परदा प्रथा की बात मैंने आपको बता दी है और बिखारी के वेश में उन्होंने यात्रा क्यों की सुमती को उसके यजमानों से मिलने से मना कर दिया था क्यों क्योंकि थोड़ा वो लालची था सुमती जो था थोड़ा लालची था और यजमानों के पास जाकर काफी टाइम तक आने का नाम नहीं लेता था इसलिए लेखक ने उसे यजमानों के पास जाने के लिए मना कर दिया था और अगर बात करें कि वह लेखक कहां पर ठहरा था कौन से इस्थान पर ठहरा था तो उसका नाम है लंकोर यह सब चीजें आप इस पार्ट की याद रखना इस पार्ट के लिए मैंने काफी important explanations के और वीडियो भी बना रखे हैं जिनके आप description box में जाकर के link मैंने वहाँ पर दिये हैं तो आप चेक कर सकते हो इसके इलावा यदि आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजे साथी bell बटन को सभी प्रेस कीजिए जिससे आपको सभी वीडियो के notifications मिल जाएं थैंक्यू फॉर वाचिंग